चुनावी बॉंड को आज सुप्रीम कोट ने ऐस सवेधानी करार दे दिया है पहले से कॉंग्रेस पार्टी कहती रही कि जो चुनावी बॉंड है जिसमें जनता को कुछ पता नहीं चलता यह बड़ा घुटाला है आपको किस बिजनस घराने ने कितना बड़ा पैसा दिया क् चाहिए उसकी लिस्टींग होनी चाहिए इलेक्शन कमिशन को पता नहीं है जनता को पता नहीं को राइट टू इंफॉर्मेशन के दायरे में यह आता नहीं है आखिर सुप्रीम कोट ना बहुत बड़ा न्याई किया है देश की जनता के साथ कि कम से कम जो आई टी आई के दायरे में आ गया इलेक्शन कमिशन के दायरे में आ गया ऐसे वक्त में इस सब्सक्राइब कर दिया कि बड़े बड़े काम हुए है उन बड़े बिजनेस टाइकूंस ने इनको पैसा दिया है तो निस्चित रूप से इसमें का स्वास्त नजर आता है कि यह फैसला जो ना भी बौर्ड जारी नहीं किये यह सीधे सीधे काले धन को सफेद करने का मामला है और यह बड़ा घुटाला साबित हो है पूरे देश में अब किसको कहें कोई सुनने वाला नहीं है जो सच बोले उसकी जवान पर ताला लगा दिया जाता है कोई खुलकर अपनी बात कह तो असली राम रांजी यह है कि आपकी इमानदाजी और नी चाहिए एदी रामराजी की बात करते हो रांडी बात करते कहां का से। पैसा आया सुप्रीम कूर्ट के आदेश को इमानदारी से लागू की जिए यह देश चाहता है जिस दिन यह बॉंड का यह जो फैसल आया इस बॉंड के फैसले ने साबित कर दिया है कि केंद्र सरकार ने भी थोड़े दिन पहले आपने देखा होगा कि चुनाव आयुक्त की नियुक्ति सब जगे कि लिए रहते कर चुनाव आयुक्ति का मामला पहरे चीफ जेस्टिस एक कमीटी के मैंबर थे प्रैम मिनस्टर थे या पोजिशन लीडर थे अब चीफ जेस्टिस नहीं होगी उस कमीटी के मैंबर और एक बिल लाकंड लोग समावेमें इस मामले किसी को ताकत देगा और इसमें ये बड़ा घुटाला सावित होगा